इस लेसन में हम चैप्टर नंबर 12 का Theorem Number 1 को डिस्कस करेंगे। Theorem Number 1 में हमारे पास दो चीजें हैं। जो पहली चीज है वो ये है कि एक लाइन सेगमेंट अगर हो और उसका राइट बाइसेक्टर भी हो, ये पहली चीज है। और जो दूसरी चीज है वो ये है कि वो जो लाइन सेगमेंट होगा और वो जो राइट बाइसेक्टर होगा, कोई भी पॉइंट अगर राइट बाइसेक्टर पे लेंगे तो वो जो लाइन सेगमेंट के जो एंड पॉइंट्स हैं उनसे वो इक्विडिस्टेंट होगा, यानी कि जितना फासला उसका एक एंड पॉइंट से होगा उतना ही फासला दूसरे एंड पॉइंट से होगा। आइए इसकी स्टेटमेंट को रीड करते हैं। वो कह रहा है any point on the right bisector of a line segment is equidistant from its end point. हमने पिछली जो हमारे पिछले लेक्चर से उनमें हमने कहा था कि दो अल्फाज होने चाहिए थ्योरम की स्टेटमेंट में, इफ एंड देन, बट यहां तो ऐसा नहीं है। अक्सर ऐसा नहीं होगा, दो अल्फाज हमें गिवन नहीं होंगे, लेकिन हमने खुद से असेसमेंट करनी होगी कि वो लफ्ज कैसे आएंगे, इफ एंड देन। अगर इसको इस तरह कहा जाए, if a point is on the right bisector of a line segment, then that point will be equidistant from its end points. ये इस तरह से स्टेटमेंट हो सकती है। अब सिंपल बात है इसके अंदर वो ये है कि हमने एक लाइन सेगमेंट ड्रा करना है और उसका राइट बाइसेक्टर ड्रा करना है। राइट बाइसेक्टर के ऊपर हमने कोई भी एक पॉइंट चूज करना है और हमने ये कह देना है कि वो जो हमने प्रूव करना है कि वो जो पॉइंट होगा जो राइट बाइसेक्टर के ऊपर होगा वो इक्विडिस्टेंट होगा उसके एंड पॉइंट से। लेकिन इस थ्योरम की जो एक्सप्लेनेशन है वो इस तरह से है। देखिए मेरे पास एक लाइन सेगमेंट है, फॉर एग्जांपल ये एक लाइन सेगमेंट है, ये 30 सेंटीमीटर लंबा लाइन सेगमेंट है, इसका ये वाला मिड पॉइंट है जो यहां लाई कर रहा है। अब मुझे चाहिए इसका राइट बाइसेक्टर, तो लाजिम बात है मैं एंगल लूंगा 90 डिग्री पर, ये एंगल ले लिया। अब देखें मैं इसका ड्रा करूंगा राइट बाइसेक्टर, ये इसका राइट बाइसेक्टर है, ये लाइन सेगमेंट है, ये राइट बाइसेक्टर है। इस थ्योरम को प्रूफ करने से पहले मैं ये एग्जाम्पल की मदद से आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं कि इस थ्योरम का जो असल मकसद है वो क्या है। देखें ये इसके एंड पॉइंट्स हैं, फॉर एग्जांपल ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी। अब यहां पर कोई पॉइंट ले लें, किसी का कोई पॉइंट ले लें, यहां पर पॉइंट ले लें, इधर ले लें, यहां पर पॉइंट हो जाए, इधर हो जाए, इधर पॉइंट हो जाए, यहां पर हो जाए, कोई पॉइंट ले लें और उसको यहां ज्वाइन कर दें। फॉर एग्जांपल ये जो डॉटेड लाइन मैंने कायम की है और यहां पर जो डॉटेड लाइन है, ये वाला point for example point P है, ये जो पॉइंट पी है वो उस राइट बाइसेक्टर के ऊपर है। ये जो लाइन हमने ऊपर वाली वर्टिकल लाइन ड्रा की हुई है इसको नाम देते हैं एल का, और ये ऑब्वियसली ये एंगल कितना है हमारे पास 90 डिग्री, तो ये भी कितना होगा 90 डिग्री। तो ये लाइन एल जो है ए बी का राइट बाइसेक्टर है, उसके ऊपर कोई पॉइंट लेंगे वो ए और बी से एक जैसे फासले पर होगा। मतलब ये यहां इस केस में हमने पी पॉइंट लिया तो जाहिर सी बात है जो measure of length of A P है वो इक्वल होगी measure of length of B P. इस तरह एक और पॉइंट लेते हैं, फॉर एग्जांपल यहां पर मैं पॉइंट लेता हूं क्यू, तो वो भी इक्विडिस्टेंट होगा। ये जो क्यू लेंथ होगी, ये जो लेंथ है ये मस्ट इक्वल होगी इस लेंथ के। नीचे अगर पॉइंट लेते हैं तब भी सेम सिचुएशन होनी है। ये देखें यहां पर कोई पॉइंट फॉर एग्जांपल आर ले लें तो ये जो बी आर लेंथ है ये इसके इक्वल होगी, और यहां पर ये जो लेंथ है ये इसके इक्वल है, और यहां पर ये जो लेंथ है ये इसके इक्वल है। इस थ्योरम में हमने इस चीज को प्रूफ करना है। आइए थ्योरम को प्रूफ करते हैं। ये देखें ये एक लाइन सेगमेंट में ड्रा करता हूं, इसकी जो लेंथ है वो 30 सेंटीमीटर है एग्जैक्टली, और इसका जो मिड पॉइंट होगा वो 15 सेंटीमीटर के ऊपर होगा। इसको हम नाम देते हैं ए और बी का, और एक इसका राइट बाइसेक्टर है, यहां हमें एंगल कायम करना है 90 डिग्री का, और अब हम यहां से इसका राइट बाइसेक्टर ड्रा करेंगे।
ये line segment A B, line segment A B है, इसका मिड पॉइंट है सी। एक पॉइंट हम लेंगे पी। हमने ये बात प्रूव करनी है कि जो पी है उसका फासला इस लाइन सेगमेंट के जो एंड पॉइंट्स हैं यानी ए और बी, इन दोनों से सेम फासला होगा पी पॉइंट का, क्योंकि पी जो है वह राइट बाइसेक्टर के ऊपर आ रहा है। हमें ये बात प्रूव करनी है। हमें गिवन क्या है, एक लाइन सेगमेंट, ये हमें गिवन है, उसका मिड पॉइंट सी ये भी हमें गिवन है, और ये बात भी गिवन है कि ये इसका जो ये लाइन एल है ये इसका राइट बाइसेक्टर है। ये जो लाइन एल है इसका राइट बाइसेक्टर है, यानी कि ये एंगल जो है ये 90 डिग्री का है। अब हम इसका लिखेंगे गिवन। हमें जो चीज गिवन है वो हम लिखेंगे। देखिए ये राइट बाइसेक्टर है एल, और यहां पर एक पॉइंट ले लेते हैं एल और यहां पर ले लेते हैं एम, ताकि हमें बात करने में आसानी हो। एल एम एक लाइन है जो कि राइट बाइसेक्टर है ए बी का। गिवन ये है L M is right bisector of line segment AB and is passing through point C. ये C पॉइंट से पास हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ ए बी जो टुकड़ा है, measure of A C is equal to measure of B C. ये पहली बात हमें गिवन है। दूसरी बात क्या है कि L M line is perpendicular to A B, so, so L M is making 90 degree angle with A B. ये डायग्राम में क्लियरली मेंशन है कि ये एंगल 90 डिग्री का है। हमने गिवन में लिख लिया कि हमें दो बातें हासिल हैं। एक तो ये है कि पॉइंट सी जो है वो मिड पॉइंट है ए बी का, तो दो इक्वल टुकड़े हमें हासिल हो जाते हैं, एक ए सी और एक बी सी, ये दोनों आपस में इक्वल हैं। और दूसरी बात यह है कि जो एल एम लाइन है ये परपेंडिकुलर है ए बी के ऊपर। इसका मतलब ये हुआ कि जो लाइन एल एम है ये ए बी के साथ 90 डिग्री का एंगल कायम कर रही है। आइए अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, टू प्रूव, यानी कि हमने प्रूव क्या करना है। टू प्रूव, प्रूव में हमने ये करना है कि ये जो पॉइंट पी है इसका फासला जो ए से होगा, पी का फासला ए से वो इक्वल होगा पी का फासला जो होगा बी से। सादा अल्फाज में पी सेम डिस्टेंस पे होगा ए और बी से। पॉइंट पी जो कि राइट बाइसेक्टर के ऊपर है वो सेम डिस्टेंस पे होगा ए से और बी से। ये बात हमने प्रूफ करनी है। P A, measurement of P A equal होगा मेजरमेंट ऑफ पी बी। अब आते हैं कंस्ट्रक्शन के ऊपर। जब भी कंस्ट्रक्शन हम किया करेंगे तो हम डायग्राम में कुछ अमेंडमेंट करेंगे। उस अमेंडमेंट को हम अक्सर तौर पे बल्कि हमेशा के लिए हम डॉटेड लाइन में शो करेंगे। कंस्ट्रक्शन में हम जो भी इजाफा करेंगे, जो डायग्राम होगी थ्योरम की स्टेटमेंट के मुताबिक, उसमें हम डॉटेड लाइन को यूज किया करेंगे। अब हम करते हैं कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में ये होगा, हम बी को ज्वाइन करेंगे पी के साथ, हमने ए और जो बी एंड पॉइंट्स हैं लाइन सेगमेंट के, उनको ज्वाइन कर दिया पी के साथ। ये हमारा कंस्ट्रक्शन का सारा काम है। देखें यहां लिखेंगे हम वर्ड्स में, थ्योरम में ये सारी बातें लिखना बहुत जरूरी है क्योंकि ये साइंटिफिक प्रोसेस है, ये एक मैथमेटिकल वे है थ्योरम को प्रूव करने का। Join end points A and B with point P and give name angle 1 and angle 2। ये हमने नाम देने हैं इस डायग्राम के अंदर। ये देखें, ये एंगल हो गया 1 और इधर वाला एंगल हो गया 2।
ये हमने नाम दे दिए। अब हम करेंगे प्रूफ। देखें इस थ्योरम में जब हमने कंस्ट्रक्शन की है तो हमारे सामने दो ट्राइंगल्स आ गई हैं। हमने ट्राइंगल में चार पास्टुलेट को डिस्कस किया था, चार लॉज हमने ट्राइंगल को प्रूफ करने के लिए पढ़े थे। दो ट्राइंगल्स आपस में कॉन्ग्रुएंट होती हैं अगर पहला लॉ ये था कि साइड एंगल साइड पास्टुलेट, दूसरा था एंगल साइड एंगल पास्टुलेट, तीसरा था साइड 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 पास्टुलेट, चौथा था hypotenuse side postulate. Right angle right angle triangle के केस में हाइपोटेन्यूज और साइड की अहमियत ज्यादा है, क्योंकि ये राइट एंगल ट्राइंगल्स हैं दोनों, इसलिए हम इसके अंदर कोई सा एक पास्टुलेट लगाकर प्रूफ कर देंगे कि दोनों जो ट्राइंगल्स हैं आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं। अगर हम ये कर लें तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, जो चीज हमने प्रूव करनी है, वो अचीव हो सकता है, क्योंकि वो जो दोनों पार्ट्स यानी कि P A is congruent to P B या measure of P A is equal to measure of P B, ये दो हमने चीजें प्रूव करनी है, इक्वल प्रूव करनी है। तो होगा ये कि वो चूंकि दोनों हिस्से हैं ट्राइंगल्स के, अगर मैं ट्राइंगल को प्रूफ कर दूं इक्वल तो मेरा काम हो सकता है। आइए इसको प्रूफ करते हैं। प्रूफ के दो हिस्से होते हैं, रीजंस एंड स्टेटमेंट्स। हमें हर स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग रीजन प्रोवाइड करनी होती है, वरना हमारी स्टेटमेंट चैलेंज हो सकती है। हमेशा हम इस तरह करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं स्टेटमेंट्स और राइट हैंड साइड में उसको जस्टिफाई करने के लिए लिखते हैं रीजंस। दोनों की अहमियत इक्वल है। प्रूफ, इधर हैं स्टेटमेंट्स और इधर हैं रीजन। देखें ये दो ट्राइंगल्स हैं, एक ट्राइंगल है A P C, A P C, दूसरी ट्राइंगल है बी पी सी। अगर मैं इसकी इस तरह से डायग्राम ड्रा कर लूं अपनी आसानी के लिए, ये देखें ये है हमारे पास ए पी सी, ये एंगल है वन। दूसरी जो ट्राइंगल बन रही है, ये दोनों ट्राइंगल असल डायग्राम में इस तरह से हैं, एक ट्राइंगल इस तरह से मूव कर रही है और एक इस तरह से है, लेकिन मैंने उनको अपनी आसानी के लिए एक्सप्लेन करने के लिए सेपरेट ड्रा कर लिया है और इस ट्राइंगल को मैंने इन्वर्ट कर दिया है इस तरह से, वो इस तरह थी उसको मैंने इन्वर्ट कर दिया। अब ये हमारे पास सी है और ये स्टिल पी है और बी जो है वो इधर आ गया, ताकि मैं इजीली दोनों ट्राइंगल के दरमियान कॉरेस्पॉन्डेंस कायम कर सकूं। ये काम मैंने इसलिए किया है। ये जो एंगल है एंगल टू है। अब जाहिर सी बात है कॉरेस्पॉन्डेंस बड़ी आसान है, ये देखें, ये एंगल पी हो गया, ये एंगल ए और ये एंगल बी हो गया, ये साइड ए पी है और ये साइड उससे कॉरस्पॉन्डिंग है बी पी, ये साइड पी सी है, इसे कॉरस्पॉन्डिंग इधर पी सी है, ये ए सी है और ये बी सी है। अब इस तरह से दोनों ट्रायंगल्स को सेपरेट ड्रा करने से हमें उनको प्रूफ करने में आसानी हो जाएगी।